बैटो सुधीर दीदी जी मैंने तो अपने घर में फूलों के साथ साथ फल और छाया वाले पिरन भी लगा है उनके अर्याली बहुत अच्छी रखती है दीदी जी मैंने और मेरे दोस्तों ने मिलकर अपने पास वलोस में पेल लगा दिये हमारे इस काम से सभी बहुत खुश है सुधीर तुमने काम ही ऐसा किया है कि सभी को प्रसनिता हो और व्रक्षा रोपन के प्रती तुमनों की जावरूता देखकर मुझे भी पहुत खुशी हो रही है दीदी मुझे कैक्टस बहुत अच्छा लगता है लेकिन वो मेरी क्यारी में चलता है नहीं रोज सुब़े शाम पानी देती हूँ लेकिन वो सोक जाता है नीरा वो इसलिए क्यूंकि कैक्टस रेटीली भूमे में और कम पानी में अच्छे से चलता है दीदी जी क्या पहार के पेर और मैदान के पेर अलग-अलग होते हैं हाँ प्रदीर पहार के पेर और मैदान के पेर अलग होते हैं और यही नहीं इनने पानी और प्रकाश की मात्रा भी अलग-अलग होनी चाहिए इनने फिंदता होती है, इसी लिए इस फिंदता के आधार पर हमारे वनों को चार भागों में बाटा गया है कौन कौन से दिदीजी? सदा बहारवन, पत जड़िया पर्डपाती वन, मरुस्थली वन, तटी या डेलटाई वन दिदी जी सदा बहारवन कैसे होते हैं? सदा बहारवन ऐसे होते हैं ये पूरे साल हर भर रहते हैं पत जोड में भी इनकी पत्तियां नहीं गिरती हैं इसलिए तो इन्हें सदा बहारवन कहते हैं दिदी जी क्या पजड पर्ण पाति की वनों की पत्यां गिर जाती है हां साल में इनकी पत्यां एक बार गिर लिये तो इने पत्छड या पर्ण पाति वन कहते हैं जी जी जब इतने डेर सारे वन काट दिये गए तेने लगाना भी तो चाहिए हा सुधीर अगर हम अपनी वन समपदा को नहीं बढ़ाएंगे तो हमारी पर्या वरड है वो असंदुलित हो जाएगी जिसकी वज़ा से हम बड़ी भारी मुसीबत में पढ़ जाएंगे कि महांकार है वनों की शीतलता बादल को बरसने पर मश्बूर करती है तभी तो यह बरसते है और अगर वर्शा ना हो तो जल चकर गड़बढ़ा जाएगा कहीं बांग आजाएगी कहीं सुखा बर जाएगा बिल्कु ठीक कहा प्रदीप तुमने तुम तो बहुत समझदार हो और पेरल पादल की जड़े उपजाओं मिट्टी को बहने से रोकती है बिल्कु ठीक जब वन नहीं होंगे तो शेर, चीता, हाथी, बेड़िया, लूमडी आधी जनवर भी नहीं होंगे बिल्कु ठीक कहा और अगर ये नहीं होंगे तो चड़िया घर सुने सुने लगेंगे प्रदीप, ये जनवर चड़िया घर की रौनक ही नहीं बढ़ाते, बल्कि पर्यावरण को भी संदुलित करते हैं कैसे जीदी जी? अगर सोचो अगर शेर ना हो, तो नील गाय और हिरन कितने ज़ादा हो जाएंगे? और नील गाय और हिरन ज़ादा हो जाएंगे, तो हमारी फ़सलों का क्या होगा? और अगर फ़सल नहीं होगी, तो क्या होगा? हमारा जीवन? नहीं, तो कोई जीवीत नहीं होगा है हम भोजन नहीं पाएंगे, सास लेने में हमें दिक्कत होगी क्योंकि वन हमें सांस लेने के लिए ऑक्सिजन और खाने के लिए भोजन देते हैं, हाना? हाँ तेजी जी, अब से हम लोग धेर सारे रिक्ष लगाएंगे और अपने चारों और हर्याली देखनी है, तो हमें क्या करना चाहिए? तुर्ण्थ हे व्रक्षार ओपन शुरू कर देना चाहिए, क्यों? जी, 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 तो चलो हम लोग व्रक्षार ओपन शुरू करें, जी, जी,